लौह भस्म आयरन का एक यौगिक है, जिसका सेवन करने से शरीर में आयरन की कमी को दूर किया जा सकता है। अगर शरीर में खून की कमी हो गई हो, जिसे एनीमिया भी कहा जाता है, तो लौह भस्म लेने से इसमें काफ़ी फ़ायदा मिलता है। शरीर में आयरन की कमी होने से कमजोरी, धातु संबंधी विकार, सूजन और लीवर की समस्याएं समाप्त की जा सकती हैं। इसके अलावा मोटापा, बड़ी आंत के रोग, महिलाओं में प्रदर रोग, पेट में कीड़े होना, कुष्ठ रोग, पीलिया, अक्षय रोग, बुखार, हार्ट से जुड़ी बीमारियां, बवासीर आदि कई सारी बीमारियां सिर्फ लौह भस्म के प्रयोग से ठीक की जा सकती हैं। इन सभी समस्याओं में किसी योग्य चिकित्सक की देखरेख में लौह भस्म को लेने से लाभ मिलता है। लौह भस्म मुख्य रूप से एनीमिया, पीलिया और खून की कमी से होने वाली बीमारियों को ठीक करने के लिए प्रयोग में लाई जाती है। अगर आपका आहार विहार संतुलित नहीं है, आप अपने भोजन में आयरन युक्त खाद्य पदार्थों का सेवन नहीं करते हैं, तो इससे शरीर में आयरन की कमी होना संभव है। दोस्तों, लौह भस्म एक ऐसे तत्व होता है जो कि रक्त की कमी के कारण एनीमिया आदि रोगों को दूर करने का काम करता है। आपके पाचन तंत्र को भी ये मजबूती प्रदान करता है, जिससे लीवर को एक नई ऊर्जा मिलती है और पेट से जुड़ी सभी बीमारियों में भी फायदा होता है। तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम इसी लौह भस्म के बारे में बात करने वाले हैं। साथ ही दोस्तों, इस वीडियो में हम जानेंगे कि आप इसे कहाँ से खरीद सकते हैं और इसका सेवन आपको किस तरीके से करना चाहिए। तो देर ना करते हुए आइए दोस्तों जानते हैं लौह भस्म के बारे में। नमस्कार और स्वागत है आप सभी का हमारे चैनल knowledge sathi पर। दोस्तों, जैसा कि हमने आपको पहले बताया कि लौह भस्म लोहे यानी कि आयरन का एक ऑक्साइड होता है। लौह भस्म का प्रयोग पुराने बुखार, दमा, टीबी, वीर्य से संबंधित रोगों में, उसके अलावा प्रदर रोग आदि में किया जाता है। ये सप्त धातुओं की पुष्टि करने का काम करता है। इसके अलावा रक्त में रेड ब्लड सेल्स यानी कि लाल रक्त कणिकाओं की संख्या को बढ़ाने के लिए भी ये जाना जाता है। इसी कारण लौह भस्म का प्रयोग पीलिया रोग में किया जाता है। तो आइए दोस्तों जानते हैं इसके कुछ और फायदों के बारे में, फिर आगे बात करेंगे कि आप इसे किस प्रकार प्रयोग में ला सकते हैं। दोस्तों, जैसा कि हमने बताया कि एनीमिया में दोस्तों इसका प्रयोग किया जाता है। सबसे प्रमुख उपयोग जो है दोस्तों वो एनीमिया में ही होता है। इसके सेवन से दोस्तों शरीर में नया खून बनना शुरू हो जाता है और रक्त में ओबीसी यानी कि रेड ब्लड सेल्स का पुनर्निर्माण होने लगता है, यानी कि रेड ब्लड सेल्स फिर से बनने लगते हैं, जिस कारण दोस्तों जो पांडु रोग होता है उसमें भी आपको फ़ायदा होता है। पांडु रोग से हमारा मतलब है दोस्तों पीलिया से, जो कि शरीर में लाल रक्त कणिकाओं की संख्या कम कर देता है और खून में श्वेत रक्त कणिका यानी कि वाइट ब्लड सेल्स की संख्या को बढ़ा देता है। लौह भस्म दोस्तों इस संतुलन को सही करता है और आपकी पीलिया की दिक्कत को ठीक करता है।
अगर दोस्तों शरीर में सूजन हो तब भी दोस्तों आप लौह भस्म का प्रयोग कर सकते हैं। जब दोस्तों रेड ब्लड सेल्स की संख्या कम हो जाती है तो ऐसे में पूरे शरीर में पानी भर जाता है और शरीर सूज जाता है। इस स्थिति में लौह भस्म का सेवन करने से आपको बहुत ज़्यादा लाभ मिलता है, क्योंकि लौह भस्म का सेवन करने से रेड ब्लड सेल्स की संख्या में वृद्धि होती है और शरीर में भरा हुआ पानी भी सूखने लगता है। इसके साथ ही दोस्तों आपकी सूजन भी धीरे धीरे कम होने लगती है। तो इस तरह की दोस्तों अगर शरीर में सूजन है तो आपको लौह भस्म का प्रयोग ज़रूर करना चाहिए। दोस्तों लौह भस्म पुरुषों को वीर्य संबंधित समस्याओं में भी बहुत अधिक लाभकारी होता है। लौह भस्म वाजीकारक और शक्तिवर्धक रसायन है, जिसका सेवन करने से वीर्य से संबंधित अनेक दोषों में लाभ मिलता है। इसके अलावा प्रदर से संबंधित बीमारियों में भी इसका प्रयोग किया जाता है। लौह भस्म का सेवन करने से महिलाओं के प्रदर रोग जैसे कि लिकोरिया में भी फायदा होता है। इसके अतिरिक्त गर्भाशय की सूजन, मासिक धर्म की गड़बड़ी आदि को भी लौह भस्म का प्रयोग करके ठीक किया जा सकता है। इससे ज़्यादा जानकारी के लिए दोस्तों आप किसी आयुर्वेदिक चिकित्सक से इसके बारे में जानकारी ले सकते हैं और इसका प्रयोग कर सकते हैं। दोस्तों लौह भस्म के कुछ और फ़ायदों की अगर हम बात करें तो दोस्तों ये आयरन की कमी को दूर करता है, शरीर में किसी भी तरह की कमजोरी हो उसको दूर करने का काम करता है, आपके लिवर को अच्छा करता है, लिवर को मजबूती देता है, हर्निया में बहुत अच्छा होता है। अगर किसी को स्वप्न दोष की दिक्कत है, नपुंसकता की दिक्कत है, तब भी लौह भस्म का प्रयोग किया जा सकता है। खून बहने से जुड़ी किसी भी तरीके की कमजोरी हो तब भी आप इसका प्रयोग कर सकते हैं। उसके अलावा अम्लपित्त, अतिसार, अग्निमांद्र जैसी परेशानियों में आप इसका प्रयोग कर सकते हैं। खूनी बवासीर में भी इसका प्रयोग किया जाता है। इसके अलावा त्वचा से जुड़ी अगर कोई समस्या है, स्किन से जुड़े अगर आपको कोई रोग है या शरीर में सूजन है तो दोस्तों आप लौह भस्म का प्रयोग ज़रूर करें। इसके दोस्तों कुछ नुकसान भी हो सकते हैं अगर आप इसे ठीक प्रकार से और सही सुझाव के साथ में इसका प्रयोग नहीं करते हैं। दोस्तों अगर लौह भस्म को किसी आयुर्वेदिक चिकित्सक के परामर्श के अनुसार इसका सेवन किया जाए तो इसका किसी भी प्रकार का दुष्प्रभाव या साइड इफ़ेक्ट आपको देखने को नहीं मिलेगा। लेकिन अगर आप खुद से दोस्तों इसकी सही मात्रा को ना जाने बगैर इसका प्रयोग करना शुरू कर देते हैं तो आपके शरीर में कुछ साइड इफ़ेक्ट आपको देखने को मिल सकते हैं। इन साइड इफ़ेक्ट में दोस्तों हो सकता है कि आपको कब्ज़ की समस्या हो जाए, गैस बनना शुरू हो जाए, उल्टी आने लगे या पाचन से जुड़ी कुछ समस्याएं आपको होने लगें, मुंह का स्वाद आपके ख़राब हो सकता है, शरीर में लाल रंग के दाने हो सकते हैं या फिर नींद से जुड़ी भी आपको समस्या होने हो सकती है अगर आप बिना किसी सुझाव के या परामर्श के इसका प्रयोग करना शुरू कर देते हैं। तो ऐसे में अगर आप इसका प्रयोग करना चाहते हैं तो किसी आयुर्वेदाचार्य से इसके बारे में सुझाव ज़रूर लें। आइए दोस्तों अब आपको बताते हैं कि आपको किस तरह से इसका सेवन करना चाहिए और इसकी कितनी मात्रा आपको लेनी चाहिए। दोस्तों लौह भस्म की 125 मिलीग्राम से 250 मिलीग्राम तक की मात्रा को दिन में दो बार सुबह और शाम में लिया जा सकता है। इसे ताज़े पानी के साथ आप ले सकते हैं या फिर आप किसी आयुर्वेदाचार्य के सुझाव के बाद भी दोस्तों आप इसका प्रयोग कर सकते हैं, जो कि आपको इसके प्रयोग की और विधि के बारे में भी बता सकते हैं।
अब सवाल उठता है कि इसे कहाँ से ख़रीदा जाए या इसे कहाँ से लिया जाए। तो दोस्तों हम आपको बता दें कि बाज़ार में वैद्यनाथ, पतंजलि, डाबर और जंडू जैसी कई सारी कंपनियां इसे बेचती हैं। तो आप दोस्तों अपनी ज़रूरत के हिसाब से इनमें से किसी भी प्रोडक्ट के लौह भस्म को ख़रीद सकते हैं और किसी आयुर्वेदाचार्य से सलाह के अनुसार इसका प्रयोग करना शुरू कर सकते हैं। वीडियो आपको कैसा लगा हमें कमेंट सेक्शन में कमेंट करके ज़रूर बताएं। वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक करें, वीडियो को शेयर करें। अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करें और आज ही जुड़े हमारे चैनल knowledge sathi के साथ ऐसे ही और भी वीडियोस को देखने के लिए। तब तक के लिए धन्यवाद।